नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे कि Digiscan का जो मल्टी ब्रांड डायग्नोस्टिक टूल आता है, इसमें क्या क्या इसके पैकेज में साथ में मिलता है हमको और इसका बेसिक इंट्रोडक्शन किस तरीके का है, वो सारा कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। ये इसके साथ एक यूज़र मैनुअल है, इसमें इससे एप्लीकेशन से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन और कौन से सेटिंग कहाँ पे करनी है, किस तरीके से फ्लैशिंग कैसे करनी है, ये सारे पैरामीटर दिए हुए हैं, सॉफ्टवेयर अपडेट कैसे करना है, ये सारा कुछ यहाँ पे लिखा हो तो आराम से आप पढ़ के इसको समझ सकते हैं। उसके साथ में इसके साथ पीसी इंटरफेस के लिए एक सीडी ड्राइव आती है, ये मिलेगा। पीसी इंटरफेस में कनेक्ट करने के लिए एक यूएसबी केबल आती है जो कि अपडेट करने के दौरान में आपके काम में आएगी इस तरीके से। उसके बाद एक ये ओ बी डी टू केबल मिलता है जिसका एक एंड तो आपका डिवाइस के साथ कनेक्ट होगा और दूसरा एंड व्हीकल के साथ कनेक्ट होगा ओ बी डी का एंड। और साथ में एक ये कैरी बैग भी मिलता है इसका, जिसको आप जब डिवाइस को यूज़ करना है और इसको कैरी करने के लिए, जिससे आपको आसान रहे और डैमेज ना हो, इसके लिए ये कैरी बैग भी साथ में एक दिया जाता है। और ये आपका मेन यूनिट है, ये इस तरीके से रहता है। तो इसको अभी हटा देते हैं। तो ये इसका मेन यूनिट है। इसको हम अभी ऑन करके देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या, कौन-कौन से व्हीकल्स का डाटा और क्या-क्या चीज़ें इसमें हो सकती हैं। तो अभी तो हम इसको नॉर्मली सिमुलेटर मोड्स में ऑन करके देख लेते हैं। यहाँ पे इस तरीके से इसको जब भी हम मेनली ये डिवाइस ऑन करने के लिए अलग से कोई पावर देने की ज़रूरत नहीं है, ये व्हीकल की पावर से ही ऑन होता है। जैसे ही आप ओ बी डी टूल का, का ओ बी डी केबल व्हीकल के साथ कनेक्ट करेंगे, उसी समय ये अपने आप ही व्हीकल की पावर से ऑन हो जाएगा। तो व्हीकल की बैटरी से ये पावर ले लेता है। तो इस तरीके से ये ऑन होगा। अब जैसे आपको इस पर वर्किंग करनी है, कौन-कौन से व्हीकल है ये देखना है, तो देखिए इसमें सिंपली चार बटन लेफ्ट हैंड साइड पे हैं, up down left and right arrow, ऊपर रीसेट है, हेल्प है, इंटर है और एस्केप बटन है। तो यहाँ पे हमें किसी भी व्हीकल में अगर आ, काम करना है तो सबसे पहले हमें इंटर बटन का यूज़ करना है। जैसे ही हम ये इंटर बटन प्रेस करेंगे, यहाँ से आपका व्हीकल की लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो व्हीकल में सबसे पहले अशोक लेलैंड की लिस्ट है, इसको अभी हमें स्क्रॉल करना है। तो देखिए आप डाउन एरो है, इससे हम स्क्रॉल कर सकते हैं। ए एल लाइट व्हीकल्स के लिए है, अशोक लेलैंड के लाइट व्हीकल्स है, भारत बेंज है, आयशर मोटर है, फोर्स मोटर है, SML isuzu है, टाटा मोटर्स है। तो अभी हम अगर लिस्ट में जाएंगे, जैसे सपोज़ अगर हमें अशोक लेलैंड के अंदर में इंटर करना है तो हम ये राइट एरो दबा देंगे, क्योंकि हमें राइट साइड में वाले विंडो पे जाना है तो राइट में दबा देंगे तो ये आ गया बॉश ई डी सी सत्रह। इसमें अगेन इसके अंदर में चार पांच अलग अलग वेरिएंट है, four cylinder, E G R, S C R, B C, B S C R, S C R ऐसे करके। डेंसो नेपच्यून का ऑप्शन है, बॉश ई डी सी पंद्रह, बॉश ई डी सी सोलह, Delphi D C M two point five, वैपको ए बी एस, ये सारी चीज़ें इसके अंदर में है। और एक ओ बी डी का भी ऑप्शन है कि अगर कोई व्हीकल इसके अंदर कवर नहीं है तो भी आप इस पर आराम से काम कर सकते हैं। अब वापस बाय करने के लिए लेफ्ट दबाया हमने, एल ए एल लाइट व्हीकल में अगर हम इंटर करेंगे तो इसमें भी आपको दिखेगा कि क्या क्या व्हीकल का डाटा है। बॉस सत्रह सी तिरपन है, सत्रह सी तिरसठ है, डेल्फी एशियम है। इसमें अगेन डेल्फी में तीन ऑप्शन हैं, दोस्त है, गुरु है, सनशाइन है, इस तरीके से अलग अलग ऑप्शंस हैं। व्हीकल में जाएंगे अगर तो बहुत सारे आपको व्हीकल का डाटा भी मिलेगा यहाँ पे कि क्या है। T R W hydraulic A B S है। तो इस तरीके से आप इस, इसमें बहुत सारे व्हीकल्स अशोक लेलैंड के कर सकते हैं। भारत बेंज में इतने ऑप्शंस हैं, इंजन और व्हीकल का ऑप्शन है। अगर इसमें हम इंटर करेंगे तो अगेन यहाँ पे हमको पता चलेगा कि B S three B S four का ई सी एम है। इसके बाद व्हीकल में ए बी एस है, बी एस थ्री क्लस्टर है, बी एस फोर क्लस्टर है। वापस आएंगे, ये भारत बेंज का था। अभी आयशर मोटर में आपको कवरेज मिलेगी। Diesel C N G O B D two है। डीजल में अगेन फिर कई सारे ऑप्शन होंगे, अगर हम इंटर करके देखेंगे B S three four cylinder six cylinder, ये सारे ऑप्शन हैं। बैक आएंगे तो इसके बाद हम फोर्स मोटर में देखेंगे तो फोर्स मोटर में भी आपको diesel C N G O B D two E M S B S three आएगा, बॉस सत्रह सी तिरपन आएगा, ये सारे ऑप्शंस हैं। SML isuzu के अंदर में जाएंगे, इंजन व्हीकल ओ बी डी अलग इस तरीके से है यहाँ पे ऑप्शन। बी एस फोर है, डीजल है, C N G, A thirty six, A thirty four, ये सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिख रहे हैं। ऐसे टाटा मोटर्स में बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बी एस फोर है, सी एन जी है। व्हीकल के अंदर में जाएंगे तो again A B S air है, ए बी एस हाइड्रोलिक है और टू है। तो ये सारे ऑप्शंस हैं, इस इस तरीके से ये इस पर काम कर सकते हैं। ये बेसिकली सिलेक्शन टूल्स हैं। इसके बाद अगर आपको कहीं भी, भी सीधे वापस आना तो एस्केप करके भी आ सकते हो, बैक बटन से भी आ सकते हैं। यहाँ पे रीसेट करेंगे अगर कभी भी आपने लगाया हुआ व्हीकल में और आपको फिर से ओरिजिनल पोजीशन पे चाहिए, रीसेट कर सकते हैं। हेल्प के अंदर में आपको हेल्प टूल्स मिल जाएंगे। Press enter for selection menu for two second for settings. Tool update अगर कभी आपको करना है तो फिर ये हेल्प बटन को प्रेस एंड होल्ड रखेंगे तो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑप्शन में आ जाएगा। उसके बाद टूल अपडेट यहाँ से हो जाता है। जब भी आपको कभी अपडेट करना है तो इसमें फ्री अपडेट्स आती हैं तो आप फ्री अपडेट कर सकते हैं। पेड अपडेट आएगी तो वो भी कर सकते हैं। लाइसेंस लेने के साथ में यहाँ पे डेट एंड टाइम है, ये सारा कुछ हो जाता है। तो ये बेसिकली इस टूल की इन्फॉर्मेशन है। अगर आप इसको एक्चुअल वर्किंग करके भी व्हीकल में देखना चाहते हैं तो आप हमको कमेंट बॉक्स में मैसेज करके ज़रूर बताइए, जिससे कि हम आपको इसका व्हीकल में वर्किंग का भी डाटा भेज सकें आपके पास में और इसका वीडियो बना सकें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको रेगुलर इंटरवल पे मिलते रहें। Thank you.